Redmi Note 5 Pro के लिए Superior OS Extended build का न्यू अपडेट आया हुआ है और इसके अंदर हमें काफ़ी चेंजेस भी देखने को मिले हैं जिनके बारे में बात करूंगा। और ये ऑफिशियल Android 14 बिल्ड है, अरिजीत साहा की तरफ से ही आया है। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ मिलता है। और फर्स्ट रिव्यू ऑलरेडी कर रखो, कंप्लीट रिव्यू तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, इसमें क्या कुछ उनके बारे में बात करेंगे। और ये Dynamic Partition Rom है तो डिस्क्रिप्शन पे आपको इंस्टॉलेशन वीडियो भी मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। अबाउट फ़ोन के अंदर सबसे पहले चलते हैं इसके एंड्रॉयड वर्जन में। तो जैसे कि ये सुपीरियर ओएस का एक्सटेंडेड का ये ऑफिशियल Android 14 बिल्ड है। सिक्योरिटी पैच हालांकि जो पिछले में था वही सेम है, फरवरी 2024 का ही है। कर्नल लेकिन इलेक्सर रिबॉर्न का 7.0 है, पिछले में 6.0 वर्जन था, तो ये अपडेट है। और QS Panel के अंदर इसमें एनिमेशन हालांकि ये एक Android 14 Rom है जिसमें एनिमेशन आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। और यहाँ पे अब इसका QS Panel भी चेंज हो गया, मीडिया प्लेयर मिल जा रहा है, ब्राइटनेस स्लाइडर अब सेंटर में देखने को मिल रहा है। तो इसका स्टाइल भी चेंज हुआ, पहले सिंपल था बाकियों की तरफ, बट अभी यहाँ पे चेंज हो चुका है, तो कुछ इस तरीके का मिलता है। हालांकि टाइल्स कोई भी इसके अंदर में न्यू ऐड नहीं हुए हैं, टाइल्स जो पहले थे वही सब हैं। तो यहाँ पे स्टाइल सिर्फ चेंज हुआ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग से थोड़ा लैग होता है, नॉर्मल में स्मूथ है बट स्क्रीन रिकॉर्डिंग से थोड़ा लैग होता है। वॉल्यूम पैनल सेम है और ऐप ओपनिंग एनिमेशन ये भी इसके अंदर काफ़ी अच्छा है, खासकर फास्ट ऐप ओपनिंग एनिमेशन भी है। और देखोगे तो लैग भी ऐसा कोई देखने को नहीं मिलता, तो ये काफ़ी अच्छा इस रोम के अंदर रहने वाला एनिमेशन के मामले में भी अगर आप देखते हो तो। और इसके अंदर में कैमरा सेम MIUI का है, जिसमें आपका AI का या पोर्ट्रेट मोड का ये सब थोड़े से बग रहेंगे, वाटर मार्क का जैसे कि, तो ये कुछ बग आपको मिलते हैं। बाकी कैमरा GCAM आप यूज़ कर पाओगे। NFM working है, गैलरी नॉर्मल आता है, उसे ओके गूगल का बग इसके अंदर आपको मिलेगा, पहले भी था। और गेम स्पेस मिलता है। बाकी आपका गूगल फोटो इंस्टॉल करोगे तो अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है इसके अंदर में। और प्ले स्टोर सर्टिफाइड ही आता है, तो सेफ्टी नेट बिल्कुल पास है इसके अंदर में, तो बैंकिंग ऐप आप आराम से यूज़ कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर भी ऐसा कोई चेंज हालांकि देखने को नहीं मिला। हालांकि जो वॉलपेपर मैं यूज़ कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगी, बट इसके सेटिंग्स में यहाँ पे कहीं पे कोई चेंज मुझे देखने को नहीं मिला। तो ये सब जो है आपका पहले वाला ही रहेगा। और कॉलिंग के अंदर भी वैसे कैरियर वीडियो कॉल का बग अभी भी मिलता है और वाईफाई कॉलिंग का बग रहेगा। एंड प्रॉक्सिमिटी सेंसर वो अच्छे से काम कर रहा है, कॉल रिकॉर्डिंग वर्किंग है और ब्लूटूथ डिवाइस वो भी आपका मीडिया और कॉलिंग दोनों के अंदर अच्छे तरीके से काम कर रहा है यहाँ पे। और बैटरी की बात करें तो टू आवर फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद एटी टू परसेंट मिला है। पिछले में भी सेम यूजेस पे एटी टू परसेंट ही मिला था, तो बैटरी में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हाँ, बैटरी थोड़ा लेट ऐड होता है बैटरी यूजेस की अगर बात करें तो। और चार्जिंग में सिक्सटी फोर परसेंट लास्ट का चार्ज करने में करीब टू आवर के करीब का टाइम यहाँ पे जो है लगा है लास्ट का सिक्सटी फोर परसेंट चार्ज करने में।
और बैटरी ड्रेन में देखोगे तो 82 परसेंट नाइट में था, मॉर्निंग में 80 परसेंट यानी कि 2 परसेंट का बैटरी ड्रेन मिला है। तो यहाँ पे भी सिमिलर सही देखने को मिल जाता है, नॉर्मल है। और एन टू स्कोर टू लाख सेवन थाउजेंड मिला है, पिछले में टू लाख एट थाउजेंड था, जो कि ये भी आपका पहले जैसा ही है। और सी पी थ्रोलेट इस बार हमें सेवेंटी फाइव परसेंट मिला है। जिप स्कोर इसका मैक्स पे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, एवरेज स्कोर में वन लाख थर्टी फोर थाउजेंड है। पिछला सी पी थ्रोटल हमारा जो है नाइन्टी थ्री परसेंट था, पिछले का जिप स्कोर मैक्स पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड था, एवरेज स्कोर one lakh thirty three thousand था। तो जिप स्कोर अगर आप देखो तो सिमिलर है। और गीकबेंच सिक्स में अगर स्कोर देखें तो सिंगल स्कोर टू एट नाइन इस बार, मल्टी स्कोर वन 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 सेवन है। पिछला सिंगल स्कोर हमारा थ्री जीरो टू था और मल्टी के अंदर वन वन जीरो एट। तो सभी स्कोर अगर आप देखोगे तो सिमिलर से ही हैं। और सेटिंग में यहाँ पे सुपीरियर लैब के अंदर पहले ऊपर में इसमें इमेज भी एक मिला करती थी इसकी, जो कि अब नहीं है, थोड़ा चेंज सा हुआ है। और थीम्स के अंदर जाओगे तो यहाँ पे भी एक चेंज देखने को मिला है। लॉक्स इन, ये जो क्लॉक फॉन्ट है ये सब पहले का है, बट इसके अंदर अगर आप देखोगे तो स्विच स्टाइल ये न्यू ऐड हुआ है। अब यहाँ पे आइकन स्टाइल तो नहीं दिया गया, लेकिन नेम दिया गया है किस तरीके का आइकन रहेगा। अब ये स्विच स्टाइल क्या है कि यहाँ पे ये जो टॉगल आप देख रहे हो ऑन ऑफ करने वाली, ये है स्विच स्टाइल। इनका स्टाइल आप चेंज कर पाओगे यहाँ से। तो जैसे कि इमोजी वाला मैं यहाँ पे करता हूँ तो इमोजी वाला यहाँ पे होगा, जो टाइल इनेबल होंगे, जो टॉगल इनेबल होंगे उनमें अलग होगा, जो ऑफ होंगे उनमें अलग रहेगा आपका। तो इस तरीके से जैसे देख सकते हो हैप्पी है जिनमें आपका ऑफ रहेगा, थोड़ा साइड सा रहेगा। तो इस तरीके का इमोजी वाला जो है स्टाइल आप स्विच स्टाइल चेंज कर पाओगे। तो ये चीज़ जो है इसके अंदर न्यू ऐड हो गया है, स्विच स्टाइल ये न्यू ऐड हुआ है। और फिर यहाँ पे थीम्स के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हुए, ये सब आपके बाकी के जो ऑप्शन है पहले के ही हैं। और स्टेटस बार के अंदर में जाओगे तो बैटरी स्टाइल हालांकि पहले वाली है, बैटरी स्टाइल में कहीं पे कोई चेंज नहीं हुआ है। बैटरी की जितनी भी सेटिंग्स है पहले वाली है, इनके अंदर कहीं पे भी कोई चेंज नहीं हुआ है। पूरा का पूरा जो है ये आपका सेम रहेगा। बट यहीं पे नीचे आता है तो रोमिंग इंडिकेटर यहाँ पे था पहले, जिसको अभी रिमूव कर दिया गया है। और नेटवर्क ट्रैफिक मॉनिटर के अंदर अब यहाँ पे नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर ये न्यू ऐड हुआ है, जो कि ऊपर आपका इंडिकेट करता है नेटवर्क का, वो आपका ऑन ऑफ होगा ट्रैफिक इंडिकेटर में। बाकी लोगो पहले से ही था। और यहाँ पे नीचे आपका क्लॉक का जो बैकग्राउंड है ये पहले सिर्फ टॉगल था ऑन ऑफ करने का, बाकी अब अब जो है काफ़ी सारे स्टाइल ऐड कर दिए गए हैं बैकग्राउंड के, तो ये चेंज रहेगा एक। एंड यहाँ पे क्विक सेटिंग्स के अंदर में आपको colour Q S notification icon new मिल जाएगा। और नीचे आने के बाद में यहाँ पे क्यू एस हेडर इमेज जो है, जो बहुत पहले हमें एंड्रॉयड इलेवन या ट्वेल्व में मिला करता था, उस टाइप वाला ऐड कर दिया गया यहाँ पे। तो कस्टम इमेज या फिर स्टैटिक हेडर इमेज आपको मिल जाता है यहाँ पे। तो हालांकि हेडर इमेज पहले भी इसके अंदर था, बट अभी चेंज हो चुका है। तो अब इस तरीके का आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे कैटेगरीज आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, जो कि पहले पुराने वाले में अगर आप देखोगे तो मिलता था, उस टाइप से कर दिया गया था। यहाँ पे थोड़ा सा जो है ये अब चेंज हो चुका है हेडर इमेज। एंड क्यू एस का जो है हेडर फॉन्ट साइज का यहाँ पे एक ऑप्शन था वो रिमूव कर दिया गया है। और फिर नीचे यहाँ पे क्यू एस स्टाइल लेआउट पहले का ही है और नीचे कोई चेंज नहीं है। बटन के अंदर में भी वैसे मुझे कोई चेंज देखने को नहीं मिला। नेविगेशन बार ये भी बिल्कुल पूरी तरीके से सेम रहेगा, इसके अंदर भी कोई चेंज हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। और जेस्चर ये भी पूरे तरीके से सेम है। हाँ, यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे बैक टैप वाला जेस्चर का था क्विक टैप, वो रिमूव हो गया है और कोई चेंज नहीं रहेगा। एंड फिर लॉक स्क्रीन के अंदर आते हो तो लॉक स्क्रीन के अंदर क्लॉक स्टाइल पहले के ये कुछ भी न्यू ऐड नहीं हुआ इनमें क्लॉक स्टाइल, और बाकी के जो ऑप्शंस हैं ये भी जो है हमारे सेम है। बस यहाँ पे hide Q S in secure lock screen का ऑप्शन, ये एक ऑप्शन यहाँ पे न्यू देखने को मिल रहा है। और फिर यहाँ पे नीचे आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है। और इसके पावर मेन्यू में भी कोई चेंज नहीं हुआ है। और नोटिफिकेशन की अगर बात करें तो ये भी बिल्कुल सेम रहेगा, नोटिफिकेशन में भी कोई चेंज नहीं हुआ है। और मिसलेनियस के अंदर एक चेंज हुआ यहाँ पे कि अलाउ एप्लीकेशन डाउनग्रेड का जो ऑप्शन है यहाँ पे ये न्यू ऐड कर दिया गया। और फिर बाकी के जो ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलते हैं सब सेम रहेंगे, कोई चेंज नहीं है। नेटवर्क एंड इंटरनेट में कोई चेंज नहीं हुआ है। हॉटस्पॉट का यूज़ आप कर पाओगे अभी भी, तो कोई दिक्कत इसमें नहीं है। प्राइवेट डीएनएस जो था उसी तरीके से कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर भी कोई चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पे थोड़ा सा लोड लेता है कभी कभार, बाकी इसके अंदर जो कास्ट है ये अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और फिर डिस्प्ले के अंदर भी जाते हो तो यहाँ पे एक्स्ट्रा डीम है और फिर आपका डार्क थीम हो गया या बाकी जो ऑप्शन है सेम है। और ऐप्स के अंदर में भी वैसे आपको यहाँ पे कोई चेंज ऐसा फिलहाल नहीं मिलता है। हाँ, क्लोन ऐप यहाँ पे था वो रिमूव हो गया है, बट न्यू कुछ ऐड नहीं हुआ था, रिमूव हो गया क्लोन ऐप। और लॉन्चर के अंदर कुछ भी चेंज नहीं, तो लॉन्चर आपका जैसा था उसी तरीके से, चाहे फिर होम स्क्रीन हो या रिसेंट की सेटिंग्स हो या मिसलेनियस हो, सभी आपके सेम, इनमें किसी में कोई चेंज नहीं हुआ है। बैटरी के अंदर जाओगे तो यहाँ पे कुछ चेंजेस है, जैसे कि turn on the light when charging का ऑप्शन न्यू है। बैटरी यहाँ पे विजेट्स का था ऑप्शन वो रिमूव हो गया है। और फिर यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर में, हालांकि इसके अंदर मुझे ऐसा कोई चेंज देखने को नहीं मिला है, तो ये बिल्कुल पहले जैसा ही है, इसके अंदर कोई चेंज नहीं है। एंड सिक्योरिटी के अंदर भी ऐसा कोई चेंज हुआ नहीं है, तो सिक्योरिटी की भी सेटिंग्स बिल्कुल सेम है। और जो हमारा फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक है, दोनों का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, खासकर फिंगरप्रिंट हैप्टिक फीडबैक है और काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और फेस अनलॉक भी अच्छे तरीके से वर्किंग है। और इसके मोर सिक्योरिटी में जाओगे तो यहाँ पे ऐप लॉक भी मिल जाता है, जो कि फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट दोनों से काम करेगा, तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं। रोम आपका बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड ही आता है। और नीचे सिस्टम के अंदर भी ऐसा कोई चेंज नहीं हुआ है, तो यहाँ पे भी जो पहले था उसी तरीके से अपडेटर या फिर डेवलपर ऑप्शन आपका इनेबल है। डिवाइस सेटिंग्स में माई साउंड एंसर वर्किंग है। और यहाँ पे अदर्स ऑप्शन ये भी पहले का ही है जिसके बारे में बताया ऑलरेडी, तो यहाँ कोई भी चेंजेस और हमें देखने को नहीं मिलते हैं। और गेम की बात करें तो गेम स्पेस का जो सेटिंग्स है वो आपका सेम रहेगा, इसमें कोई भी चेंज इसके अंदर भी वैसे नहीं हुआ इस, इस अपडेट में। और ग्राफिक भी पहले की तरह है, तो स्मूथ पे आप एक्सट्रीम तक खेल पाओगे, बैलेंस पे मीडियम तक, उसके आगे अनलॉक नहीं आता। स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे मैं यहाँ पे खेलूंगा। और पिछले में भी आपको गेमिंग के बारे में इसके अंदर बताया था कि Android 14 Rom होने के बाद भी गेमिंग जो इसकी है थोड़ी अच्छी कैटेगरी में ही रहता है, यहाँ पे ख़राब कैटेगरी में बिल्कुल नहीं जाता है। तो यहाँ पे गेमिंग थोड़ी सी अच्छी है, खासकर एनिमेशन को लेकर अगर बात करें Android 14 Rom अगर आपको यूज़ करना ही है Note 5 Pro के अंदर, तो ये रोम मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा रहेगा। इसका एनिमेशन आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और एक लीनेज ओएस का किया था, हालांकि कुछ ज़्यादा ही सिंपल है वो, लेकिन वो भी आपको काफ़ी स्मूथ मिल जाती है। और इसको भी अगर आप यूज़ करते हो तो प्लस करने के बाद कम से कम पाँच छः घंटे या एक दिन का टाइम दे दो, काफ़ी जब सेटल होगा तो काफ़ी अच्छा एनिमेशन के साथ मिलता है। तो बिल्कुल हैवी खतरनाक वाला लैग जो है वो आपको देखने के यहाँ पे नहीं मिलता। तो यही सारे चेंजेस थे फिलहाल इस अपडेट के अंदर जो कि हमें यहाँ पे मिले थे। यही था आज की इस वीडियो में। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.